पारस की खाड़ी में इस्तित अरब देशों में संजुक्त अरब अमिरात माने UAE की अपनी एक अलग पहचान है संजुक्त अरब अमिरात में अमिरात सब्द का अर्थ राज्य या रियासत होता है अमिरात के बादसा को अमीर कहते हैं संजुक्त अरव अमिरात में कुल साथ अमिरात या राज्य है हेलो दोस्तों कैसे है आप सब आप है कंवारा फिलिप्स पर और आज के इस वीडियो में जानिये संजुक्त अरव अमिरात से जुड़ी खास बाते हैं लेकिन उससे पहले चैनल पर पहली बार आय हैं इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा कर और करना न भूले संजुक्त अरब अमिरात में सबसे ज़्यादा जनसंख्या भारतियों की है अगर जनसंख्या के कुल औसत की बात करें तो संजुक्त अरब अमिरात में करीब 30 फिस्दी भारतिय और बारत परतिसत अमिरात के लोग हैं इसके अलावा अन्य देशों के लोग संजुक्त अरब अमिरात में रहते हैं अधिकारी काकणों के मुताबिक संजुक्त अरव अमिरात की कुल आबादी लगबक 90 लाग है। UAE में करीब दो तिहाई लोग दूसरे देश के हैं। UAE में लगबक 26 लाग भारत के नागरिक रहते हैं। UAE की कुल आबादी का बड़ा हिस्सा है। UAE और इंडिया के बीच मजबूत आर्थिक रिष्टे हैं। साल 2017 में संजुक्त अरव अमिरात और भारत ने अगले पांच सालों में दुर्पथिया व्यापार को 60% तक बढ़ाने का सम्झावता किया था। UAE में रहते हैं केरल के सबसे ज़्यादा लोग। हफ्ते एक हजार से ज़्यादा यातरी विमानों किया वजाही होती है। भारत और UAE के बीच टूरिजम भी लगातार तेजी से बढ़ादा है। वीजा के नियमों में UAE ने भारतियों के लिए कई तरह की छूटती हुए है। साल 2015 से UAE के नागरिकों के लिए भारत में इवीजा की सुविधा दी गए थी। UAE के कोट में हिंदी भासा की मान्यता है। संजुक तरब अमिरात की राइधानी अभुधावी की अदालतों में हिंदी भासा का इस्तिमाल होता है। अभुधावी में आधिकारी ग्रूप से अर्भी, अंगरेजी और हिंदी भासा का प्रयोग होता है। बारतिय लोगों को UAE में न्याय पाने में कोई समस्या नहीं हो। इसलिए कोट में ये विवस्था की गई है। चलिए दोस्तों इतना ही। उमिद है ये वीडियो आपको अच्छी लगी। अच्छी लगी तो इसे अपने दोस्तों के बीच सेर जरूर करें। और वीडियो पसंद आया है तो लाइक जरूर करें। कोई सवाल या सुझाव है तो नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करें। मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक कीप सर्चिंग फर्मालेज एंड ट्राइट वी एक काइंट परसन।